इसके पहले एपसोड में हमने देखा दुनिया का आतामवादी राज पूरे जरिश्टिक लेके हालत खराब कर दी है और पूरे दुनिया के नेट्वार को हैक कर लोगों के मन में लेंग्वेज स्क्रैम्बलिंग कर रहा है पर बाद में पता चलता है कि ये सब कन्ये का प्ला सिकागो के एरपोर्ट में लाकर 76 में प्लूटोनियम एक्स्प्लोजिव बम को ट्रैक किया गया पर नमबर मिस था दुनिया का इको टेरिश्ट रास अर्गुल ने अपने टावर अब बेबल की मदाद से पूरी दुनिया में अल्टरसोनिक प्रसारित किया जिसके का लोग के ब्रेंड में लेंग्वेज का भ्राम होने लगा किसी को समझनी आ रहा था कि ये कौन सी भासा है इसका ये प्रभाव हुआ कि साउथ कोरिया के आर्मी नार्थ कोरिया में घुज गए जिसके कारण यूद्ध का महौल बन गया पर इससे बुरा हाल जर्टिक लिग के कुपरमेन रेट किप्टोनाइट के कारण उसकी पावर लास होने लगी और उसका स्क्रीन पारदर्सी हो गया वीबरा बुल्यएर से हमला किया गया जिसके कारण उसे हलकी गती में भी जटके लगने लगे ग्रिन लेंटरन अंधा हो गया वंडर रूमेन अपने ही दिमाग के ब्रहम में फंस गई और मैन हंटर हवा के संपर्ख में आते ही जलने लगा और दूसी तरह बेटमेंड रास के गुंडों से पिछा छुड़ा रहा था और दौरते हुए परवत के मुहाने में फंस गया बेटमेंड एक्वामेंड से संपर्ख करता है पर टावर अब वेवल के कारण लेंगवेंज बे गरबड़ी हो गई थी अब बेट मेन के पास दो राज थे थे या तो रास के गुंडों के हाथों से गोली खा कर मर जाए या फिर हिमालाई परवा से कुद कर अपनी जान दे दे तभी बेट मेन ने वहां से जम कर दिया रास के गुंडों को लगा बेट मेन की आत्मा परलोग चली गई पर बेट मेन एक पत्थर पर लंगूर की तरह लटका था एकवा मेन भी चकर खा कर गिरने लगा पर प्लास्टिक मेन ने आकर उससे थामा खुश समय बाद एकवा मेन रेगिस्थान में था वह समझ नहीं पा रहा था कि वह कैसे रेग से हीट बनकर निकल रही थी सुपर में ने किसी तरह खुद को समाला फिर फ्लैस के विबरा बुलेट को हीट से उड़ाया फ्लैस बोलता है मैं इस दर्द को बता नहीं सकता हूं कि मुझे कितना दर्द हुआ मैं हर पल मरने की प्राथना कर रहा था पूरे लिग धीरे-धीरे समालने लगी मैं हेंटर बोलता है तुम अंधे पोस्ट हैपनोटाइक के कारण हुए जिसे तुमारे रिंग पर रखा गया था पर मैंने इसे हटा दिया है ग्रीन लेंटर बोलता है जब मैं सो रहा था तब किसी ने ये काम किया होगा पूरी दुनिया आग से जल रही थी टावर आप बेबल ने सभी का दिमाग खराब कर दिया था किसी को भी किसी की लेंगवे समझ नहीं आ रही थी पूरी तरह से नेटवर्क जाम हो गया था यह नजारा अंतरीक्ष से देखते ही सभी सुपर हीरो चौक पड़े तो दूसी तरप रास के हेटकौाटर में टालि दे दी तालिया बोलती है क्या तुम्हें उसकी लास मिली सुल्जर बोरता है नहीं तालिया थपर मारते हुए बोलती है जब तक उसकी बाड़ी नहीं मिल जाती है तब तक तुम कैसे बोल सकते हो कि बेटमें मर गया जाओ और उसका बाड़ी लेकर आओ पर जिसने थपर ख लेक कर हमारी कमजोरी निकाली होगी फिर प्लान के साथ हमला किया होगा बेटमेन ने उनसे संपर्क किया सभी वहां से बाहर जाते हैं बेटमेन अपने घर की तरफ बढ़ रहा था तभी सुपर्मेन आ जाता है बेटमेन बोलता है इसके पिछे रास कहांस था हमें जाना चाहिए जहां से लेंग्वेज स्क्रेंबिलिंग हो रहा है जर्श्टिकली की टीम पहले से वहां पहुच गई थी बेटमेन बोलता है सभी यहीं है सबसे पहले हमें इस टावर को नाश्ट करना होगा ग्रीन लेंटरन और वंडर उमेन बेटमेन की बात पुरी सुने बीना ही आगे बर गए तभी राज के गुंडे वहां आ गए सुपरमेन और फ्लैस टावर के अंदर गए वंडर उमेन और ग्रीन लेंटरन उनकी फाइटर प्लेन पर हमला किया सुपरमेन के अंदर जाते ही रेड लाइट जली सुपरमेन घपरा गया फ्लैस बोलता है ये बस अलाट सिंग्नल है सुपरमेन बोलता है सभी बाहर चली जाओ मैं देखता हूँ सुपरमेन की आखे चमकी और अगले ही पल टावर अब बेबल का काम तमाम हो गया सुपरमेन आग की लप्टों के साथ बाहर आया सुपरमेन बेटमेन से बोलता है बता हो क्यों बेटमेन बोलता है मेरे पास कारण है पर मैं खुस नहीं हूँ कि रास ने तुम लोग साथ ऐसा किया रास ने मेरे कम्प्यूटर को हैकर सभी जनकारी निकाल ली सुपर्मेन बोलता है रास को अब हमारे बारे में सब कुछ पता है तभी सुपर्मेन नीचे गिर गया बेट्मेन बोलता है रेट किप्टोनाइट का असर अब भी बाकी है तभी फ्लैस को कुछ आवाज सुनाई देता है फ्लैस बोलता है किसी को कुछ सुनाई दिया ये टालिया है टालिया बोलती है मेरी बात ध्यान से सुनो ये मैसेज मैं तुम्हारे दिमाग तक पहुचा रही हूँ तुम लोगों को लग रहा हो कि टावर को नश्ट करने के पाद जीत गए हो पर नहीं मेरे पिता जी टर्की और फास्टन के बीच युद्ध कराना चाहते हैं जीसे मैं रुकना चाहती हूँ कुछ गुंडे टालिया के सोल्जार को मार अंदर घुस गए थे लिग के सभी मेमर सोचते हैं कि हमें रास के बेटी पर भरोसा करना चाहिए कि नहीं टालिया बोलती है हो सकता है कि मेरे पिता के पास एक और टावर आप बेबल हो मैं अपने पिता के खिलाब इसले गई क्योंकि मेरे पिता जी एक बायो टेरिरिस्ट है और ओ बायो केमिकल वीपन की मदद से टर्की पर हमले करने वाले हैं मैं एक बंकर के अंदर हूँ मेरी बात ध्यान से सुनो तभी एक विलेन ने आका टालिया के पैर पर गोली मार दी फिर वह बोलता है इसने बहुत कुछ बग दिया है पर तुम उन्हें ढून नहीं सकते हो बायो केमिकल वीपन का नजारा देखना बाकी है जौन हर समय सोच रहा था उसे बाहर आना चाहिए कि नहीं वो अब भी उस पल को सोच कर काप रहा था इससे पहले उसे कभी ऐसा दर्द मसूस नहीं किया था पर कब तक्रार के साय में में हंटर जी सकता था तो नहीं एकवा में को लगता है कि ओ रेगिस्तान में सेफ है और रेगिस्तान पर पानी देखते ही भागने लगा पानी कजीव पानी में ही दम घुटने लगा यहाँ देकर में हंटर ने ट्यूब के अंदर छलांग लगा कर उसे काभू करने एक कोसिस की अब बेटमेन पर बिजली गिन्ने वाली थी पूरे जैस्टिक लिग बेटमेन को दोसी ठाराने लगी प्लास्टिक मेन के मुँँ से जैसे बेटमेन के लिए जहर ही निकल रहा था बेटमेन बोलता है यह सब बाते बाद में की जा सकती है पहले हमें मिडिल इस्ट को बायो हजार से बचाना है तो सभी सूपर हीरो टर्की के लिए बढ़ेंगे और मैं और सूपरमेन रास के हेटकौाटर जाएंगे सूपरमेन बोलता है क्यों बेटमेन बोलता है तो टर्की और रेफेस्टन के बीच यूद्ध सुरू हो जाएगा प्लास्टिक मेन बोलता है रास पापुलेशन कंट्रोल करना चाहता है और इससे बेस्ट आइडिया नहीं है पापुलेशन कंट्रोल करने का तभी फ्लास को कोई इंफेक्टेड बेक्ती मिल जाता है बेटमेन सूपरमेन को समझाने कोसिस करता है बेटमेन बोलता है रेट क्यूप्टोनाइट ग्रिन क्यूप्टोनाइट का एक नमूना है जिसे कृतिम युद्धी सब बनाया गया था रेट किप्टोनाइट का मतलब मानना नहीं था बलकि पूरी तरह से कमजोर करना था पर मुझे पता नहीं था कि इस आइडिया का डाटा कोई चुरा लेगा तो दूसी तरफ उस सोलजार को टालिया को गोली मानने की करण पकल लिया गया था बोलता है उसने हमें धोका दिया हमारे दूसमान को पूरी जनकारी दे दी राज बोलता है पर तुम्हें पता है ना कि वहाँ मेरी बेटी है फिर भी तुमने उस पर गोली चलानी की हिम्मत की इस सेर को खिला दो तभी सुपरमेन वहां आ जाता है और उसको बचा लेता है पर अगले पर सुपरमेन के सामने सेर था ग्रीन लेंटरन उस एरिया को ढख लेता है ताकि कोई इंफेक्टेड ना हो तभी कुछ लोग आ जाते हैं और वंडरूमेन को बताते हैं कि कुछ ब्यक्ति जो मास्क पैने थे उनको सीटी की तरब जाते देखा मास्क कमेन लोगों पर हमला करने के लिए त्यार थे फिर उन्होंने लोगों पर गोली के बरसात कर दी तभी वंडरूमेन आ जाती है और गोली को रोक लेती है फिर प्लास्टिक मेन उस गुंडे को पकड़ लेता है पर एक ब्यक्ति बाकी था जिसके पास बायो केमिकल विपन थे वंडरूमेन लासो को फेका वह बच्चे से दार टकराया बच्चे नीचे गिनने लगे तभी वंडरूमेन ने बच्चे को बचाने के लिए जम किया वह अब्यक्ति भी नीचे गिनने लगा और बायो केमिकल के हंत्यार के बटन दब गए तो दूसी तब सूपरमेन जानवर को पिंजरे में कैद कर लिया बेटमेन बताता है कि रास ने उसके पेरेंस के बाड़ी को चुरा लिया है और लावे की उपर रखा है सूपरमेन ठीरकी तोड़ते हुए आगे बढ़ता है और ताबूत को पकरनी कोशिस करता है तभी रेट किप्टो नाइट चमकी सूपरमेन लावा में गिरने लगा बेटमेन बोलता है टालिया कहा है रास बोलता है मुझे पता है डिटेक्टिव मुझे धोखा देने के पा आला था तभी किसी ने रसी फेकी एकवामेन ने सूपरमेन को पचा लिया और ताबूत को मैन हंटर ने बचाया तब तक रास भाग चुका था तभी डाक्टर केन भागने लगा डाक्टर केन को पकड़ लिया गया जिसने टावर अब बेवल बनाया था सूपरमेन बोलता ह डाक्टर केंड हमारे पास है और इसके बीना टावर अब भेवल नहीं बना सकता है तोहीं डाक्टर केंड को भी पता नहीं था कि रास कहां भागा तो दूसी तरह प्लास्टिक में ने बच्चों को बचा लिया और वंडरूमेन ने अतंगवादी को पकड़ लिया सिर्फ रास को पकड़ना भागी था आतंगवादियों के कहानी खतम हो चुकी पर बेट में के लिए फैसला लेना भागी था पूरी जश्टिक लिग के टीम आपस में डिसकास करते हैं कि टीम में बेट में होना चाहिए कि नहीं सभी इसके लिए ओट करते हैं वंडरू में प्लास्टिक में और एक्वा में ने निसकासित करने के लिए ओट किया क्योंकि उन्हें लगता था कि बेट में पर भरोसा नहीं कर सकते हैं तो अहीं फ्रैस, ग्रीन लेंटर और में हंटर ने बेट में के टीम में रखने के लिए ओट किया क्योंकि उन्हें लगता था कि बेटमेन के योजुना पर एकतार का बिंदू था इस फैसले के लिए एक्वामेन और मेन हंटर आपास में जगडने लगे पर आखरी फैसला बाकी था जो कि सुपारमेन का था सुपारमेन बोलता है आप उसे ओट कैसे कर सकते हैं जो हमें सबसे ज़्यादा जानता है जब ओस अभी कमरे में प्रवेश करते हैं तब बेटमेन वहाँ पर नहीं था सुपारमेन इससे आश्चर्य चकित नहीं होता क्योंकि बेटमेन जानता था कि उनका फैसला क्या होगा एक बार फिर बेटमेन ने साबीत कर दिया कि ओस सभी से आगे हैं पर अब बेटमेन के बीना जश्टिक लिग कैसे होगी दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा सेयर करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई